हेलो फ्रेंट्स वेल्गम बाक टु माई चैनल जैसा कि आप सब लोग जानते हैं हमने हमारा लास्ट वीडियो कवर अप किया था कन वर्जिन ओफ इफिल्सिफ एंड स्विच केसे के ऊपर अगर बात करी जाए यह पर्टिक्लरली जो टॉपिक्स हैं आप यह हमारे जावा के कौन से सेक्षन चेंदर आते हैं डुपिक्स हैं अगर मैं बात करूं के वाउन जावा के ऊपर बेस्ट होता है 15 उसका माकिंग क्राइटेरिया होता है ुदे ये questions 2-2 marks के damn sure होते ही होते हैं बात करते हैं मेरा आज का particular topic जिसके अंदर हम क्या चीज़ करने वाले है conversion of looping friends अगर कहा जाए एक और शांदार topic एक loop को दूसरे loop में convert करना अगर आपको looping समझ में आयते है looping syntaxes आपको clear थे आपको पता है तीन तरीके के loops होते है while, do, while and for आज हम जो यहाँ पर चीज़ा solve करने वाले वो है एक loop को दूसरे loop में किस तरीके से लिखा जाता है start करता हूँ मैं मेरा वीडियो on conversion of looping जैसा कि आप सब लोग देख सकते है मेरा पहला पहला question जिसके बारे में बात करी जाए मैंने उपर headings डाल रखी है मैंने चीज़ा लिखी है पूरी properly start करते है पहला question किस चीज़ के उपर कहते है यहाँ पर base difference वो topic है हमारा while loop को हमें convert करना है किस चीज़ के उपर do, while and for में अगर बात करता हूँ while loop क्या था या तीनो loops के अंदर जो सबसे important चीज़ थी वो क्या थी तीन statements ढूणने आपका सबसे पहली चीज़ आपको पता होना चाहिए initialization second चीज़ आपको पता होना चाहिए condition तीसी चीज़ आपको पता होना चाहिए increment decrement यह अगर ढूणने में successful रहे बाकी बचीवी चीज़ा सिर्फ body of statement है या body of the particular loop है हमारा जो statement से मिलकर बनी body है तो वो कहलाएगी या particularly looping की body कहलाएगी start करते है सबसे पहले question के अंदर जैसा कि आप सब लोग देख सकते है it is one of the very easiest questions of my part अभी तक का सबसे easiest questions में से एक starting सबसे पहली-पहली line हमारी friends क्या चीज़ है initialization and declaration clear second while a greater than equals to 5 friends condition मिल गई हमें यही पर clear loop की body on होई statement body of the loop and आखरी important चीज़ जो हमें चाहिए थी वो भी मिल गया that is increment or decrement यह एक तरीके का reverse loop है decreasing loop है जिसमें decrementation हो रहा है clear friends तो तीन चीज़े initialization int a is equals to 10 condition a greater than equals to 5 increment decrement a minus is equals to 5 बात करते हैं किस चीज़ की यहाँ पर statement क्या है system.out.printl clear यह कही है यह चीज़ कहा है body of the loop और statement convert करते है while loop को किसके अंदर friends हम do while के अंदर ध्यान रखने वाली चीज़े तीन चीज़ों का ध्यान रखना है while से do while बनाते वक्त फिर मैं मैं फिर से repeat करता हूँ while से do while बनाते वक्त सर्फ आपको तीन चीज़ों का ध्यान रखना है सबसे पहली important चीज़ जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखनी है while और जो condition है उस जगे पर do while में क्या जाएगा friends do apply होगा जहाँ पर while condition लिखा जाता है उस जगे पर आप लिखेंगे do while condition को लेकर आजाएंगे सबसे last में जहाँ body खतम हो रही है और आखरी में क्या लगा देंगे semi-colon लगा देंगे चेक करते friends पहले statement से सबसे पहले statement initialization condition बिल्कुल same to same यह ऐसा कैसा हमारा हमने यहाँ पर कोई भी changes नहीं करें in 10 is equals to 10 same to same while condition इसकी जगे पर क्या apply करा do clear friends bracket open body पूरी ऐसी की ऐसी है system.out.println ऐसा कैसा a minus is equals to 5 ऐसा कैसा कोई changes नहीं लेकिन जब closing कर रहे थे friends उस closing के time पर क्या चीज़ आ गई last में condition आ गई with a semi-colon तीन changes हुए पहला change do दूसरा change condition last में और तीसरा change क्या चीज़ आ गई friends आपका semi-colon आ गया बात करें for loop आपको मैंने syntax के time पर ही बताया था for सबसे easy है तीनो statements को a के line में लग दो body बस रह जाएगी अंदर कहाँ पर curly brackets के लदर आपके सामने है for int a is equals to 10 ये हो गया आपका क्या चीज़ फ्रेंड्स आपका initialization semi-colon लगाया a greater than equals to 5 आपकी condition semi-colon लगाया a minus is equals to 5 आपका increment decrement तीनो a के line में आगए दो semi-colon से separate out कर रहे है दो से जादा नहीं है दो से जादा लगाते error आजाएगी syntax गलत हो जाएगा coding में marks कर जाएगे सारी चीज़ होना स्टाट हो जाएगी किते semi-colons है फ्रेंट्स दो बात करते है body में कौन सा statement रहे है system.out.println with value a clear friends while से do while बनाया था तीन steps थे और वो तीन जो important steps है जो तीनों loop में काम आते है for में वो a के line बनाते है बात करते हैं हमारे second question की second question है do while से क्या बनाना है friends while और for दोनों चीज़ बनाएंगे while भी बनाएंगे for भी बनाएंगे start करते हैं पहले इसको पूरा हम अच्छे से split out करते हैं questions को split करके चलते हैं सारी चीज़ा ढूंबते हैं क्या क्या चीज़ा काम किये सबसे पहले line int i is equals to 1, j is equals to 5 initialization and declaration दो variable i और j दोनों का condition ढूंबते हैं t1.setx blank quotes plus i plus j कोई problem नहीं है इससे confuse नहीं होने की जरूबत है आपको इससे confuse नहीं होना यह चीज़ print करेगी i और j को add कर गए इतना सा है खाली का पर t1 पर t1 कोई text field होगा या कोई भी particular एक java component का नाम है जिसके उपर अपने यह चीज़ क्या करने वाले set करने वाले display करने वाले लेकिन कैसे i और j को add करके clear friends अब फिर से एक और तीसरे important चीज increment decrement i में तो increment है और j में friends क्या चीज़ है decrement है start करते हैं तीनों चीज मिल गई जब do while से while बनाना है मैंने अभी अभी समझाया था इस वाले question में तीन forward step while की जगे do लगाया था while condition को last में ले गए थे और semicolon लगाया था जब do while से while बना होगे इनको reverse कर दो यानि कि semicolon हटा दो condition को उपर लिया हो do को remove कर दो clear? आप देख सकते हैं यहां से यहां का conversion पहला step बिलकुल same है do remove हो गया while उपर आ गया और semicolon drop हो गया body पूरी same to same body में कोई भी change नहीं ऐसे कैसे सारे statement जो ऐसे कैसे थे हैं वाहाँ पर clear? बात करें for की तीन चीज़ है अब यह for बहुत important है friends यह for समझना बहुत ज़रूरी है देखे यह चीज़ थी पूरा पूरा initialization उठाया ऐसा कैसा यहां रखा यह semicolon नहीं है friends यह वाली चीज़ यहां पर क्या है यह comma है जो यहां पर था clear? semicolon तो यहीं पर है ठीक है friends condition हमारे पास बीच में फिर semicolon अब मुद्दे की चीज सबसे important part increment, decrement दो हैं आपके पास में जो हम यहां पर use करके चल रहे तो वो दोनो i plus equals to 2 and j minus equals to 5 दोनो यहां रखे comma से separate करके यह चीज़ ध्यान रखना initialization जब एक स्जादा variable का होगा तब बीच में क्या चीज़ लगेगी commas लगेंगे and increment, decrement जब एक स्जादा variable का होगा तब भी बीच में commas लगेंगे semicolon 2 बाराने initialization को condition से separate करने के लिए और condition को increment, decrement से separate करने के लिए body में कौन सा statement रखे गया friends c1.set text blank quotes i plus j की value clear friends यहां तक यह मेरे दोनों questions खतम होते हैं जिसके अंदर हमने पहले question के अंदर while को convert करा do while and for में दूसरे question के अंदर हमने do while को convert करा while में और for में बात करते है friends हमारे question number third and question number fourth की अगर आप देखें जैसे कि आप लोग देख सकते हैं question number third के अंदर हमें क्या चीज़ करनी है friends हमें for loop को convert करना है दो parts में while and do while में और question number fourth बिल्कुल वैसा question है जिस तरीके के questions हमारे boards में आते हैं एक ही loop एक ही loop में conversion so अभी पहले बात करते है question number third की आप लोग देख सकते हैं जैसा कि पूरा question number third किसके अंदर लिखा है friends for loop के अंदर start करा int x is equal to 5, y is equal to 10 यह चीज़ है friends initialization और declaration दूसरा semicolon से separate करके x less than equals to y condition and तीसरा semicolon से separate out करके x plus is equal to 2, y minus is equal to 2 यह है आपका increment तो अब important चीज़ जब आफ 4 से while do while बनाते हैं तो friends दोनों के cases में आपको क्या चीज़ करनी है increment, decrement को तो आपको लेकर आजाना है किसके अंदर body के अंदर सबसे आखरी statement यानि कि body में जितने भी statements पहले थे उसको सबसे last में लिया हूँ clear और initialization and variable declaration को एक step बहार लिख दो उपर just आपके 4 वारी line से जहां आपके 4 लिखाओ तो उससे एक step अब आप start करते है while conversion दिखातों में आप लोग को आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने यह conversion क्या हूँ है plus एक important चीज़ क्वेशन में body के बहार भी एक statement है printing statement तो आप देखेगा कहां और कैसे use करना है start करा सबसे पहली चीज़ initialization declaration को हमने बहार लिखा आपके सामने है यह रहा ऐसा कैसा index is equals to 5, y is equals to 10 with semicolon condition उसी जगे रही with while जब आप while लिख रहे हैं तो while में condition same जगे आती है और वही की वही ही रही ऐसी कैसी body open करी पहला statement था z is equals to x plus y important चीज body के statement पहले वही रहेंगे जहां पर है उसके बाद में जो हमारे increment decrement वाले statement से दो हैं friends दोनों उठा के कहां आजाएंगे body में और अलग-अलग दोनो statements अलग-अलग हैं आप semicolon चे separate out करेंगे चालू किया पहला x plus is equals to 2 x plus is equals to 2 semicolon y minus is equals to 2 y minus is equals to 2 semicolon body end गर्दी जो यहां पर end वही थी body के बाहर वाला statement friends ऐसा का ऐसा यहां भी कहां आएगा body के बाहर ही आएगा clear while बन गया while में क्या चीज़ हुई थी आपके 4 से while बनाने के लिए initialization declaration को उपर ले गए increment, decrement को body के आखरी में ले आए बाकी statements वही के वही रहे जैस जगे थे अब while से do while बनाने के आप लोगो कोई पता है सिर्फ 3 steps है हमारे कौन-कौन से 3 steps while के जगे पर do लिखो while को last में लेकर आ जाओ और semicolon लगा दो आप देख सकते हैं while से do while बिल्कुल सेम बना while के condition वली जगे पर do apply कर दिया हमने जहां closing of bracket था हुआ closing of bracket के साथ साथ condition आ गई और semicolon आ गया बाकी steps ऐसे कैसे इस step में और इनके steps में और कोई change नहीं है सिर्फ वो 3 change के लाबा clear friends यह था मेरा question number 3 जिसके अंदर हमने 4 को convert करा है while and do while अब बात करते हैं हमारे question number 4 की जिस तरीके के question हमारे boards में आते हैं clear start करते हैं सबसे पहले 4 loop हैं यहां तक ही है clear friends start करा पहला-पहला statement आपका initialization and declaration दूसरी चीज condition और तीसरा increment decrement clear clear अंदर आए एक if लगा हुआ यानि कि एक loop के अंदर एक selection construct दिया एक simple if दिया है जिसमें condition है y less than equals to x और अगर true होता है अगर यह चीज़ true होती है तो y plus equals to run होने वाला है clear friends और यही पर यह loop खतम हो गया start करते हैं अभी अभी आपको बताया for में क्या चीज़ करनी है friends increment decrement को अंदर लाना है body में और initialization declaration को बाहर लेके जाना यानि कि इस चीज़ को आप लोग एक step उपर बाहर लिखेंगे और इस चीज़ को आप body में कहां पर लेकर आ जाएंगे सबसे आखरी statement बना देंगे इसको clear? start करें आप देख सकते हैं initialization declaration बाहर while condition उसी जगे पर जहां फॉर था body open body के दोनों statements यह वाले same to same और आपका increment decrement last में body way पर close clear friends ये था मेरा video conversion of looping हमने तीनों loop convert करें मेरे पहले question के अंदर हमने while loop को convert करा किस के अंदर do while and for के अंदर हमारे दूसरे question के अंदर हमने convert करा do while loop को किस के अंदर friends while and for के अंदर हमारे question number third में हमने convert करा friends किस चीज़ को for loop को convert करा while and do while के अंदर और last question number fourth के अंदर हमने सिर्फ एक for loop को convert करा है अगर वीडियो पसंद आयो प्लीज दू लाइक, सुस्क्राइब और शेर असमुच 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 थैंक यू सो वेल मच